नमः शिवाय। सौभाग्यदीप के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। ज्योतिष के अनेक महत्वपूर्ण विषयों पर हम आपको जरूरी जानकारी लगातार उपलब्ध करवा रहे हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें ताकि आपको समय-समय पर आवश्यक जानकारी मिलती रहे। अब मैं आपको अमावस्या पर किए जाने वाले कुछ टोटकों के बारे में बताऊंगा। इनमें कुछ सामान्य टोटके हैं तथा उनके बाद एक ऐसा विशेष उपाय है जो बहुत अचूक है और इसे सामान्य तौर पर कार्यालय में आने वाले ग्राहकों को ही बताया जाता है। इस उपाय को अब सभी के लाभ के लिए YouTube पर बताया जा रहा है। टोटके व उपाय जानने से पहले यह समझ लें कि अमावस्या के उपाय करने किसे होते हैं। इन उपायों को आप आवश्यकता के अनुसार ही करें। कुछ लोगों को उपाय करने का शौक भी होता है। शौकिया लोगों के लिए ये उपाय नहीं होते। ये उपाय केवल उसे करने हैं जिसकी जन्मपत्री में अमावस्या का योग है, यानी कि जिसका जन्म अमावस्या के दिन या उसके आसपास हुआ है। एक बात और समझ लें, बहुत से व्यक्ति जो हमारे पास आते हैं कहते हैं कि हम तो दान पुण्य बहुत करते हैं, फिर भी हमें कोई लाभ नहीं मिलता। इसका उत्तर यह समझ लें कि अगर आपको रेलवे स्टेशन पर जाना है तो क्या आप अपने घर से बाहर निकलकर किसी भी रास्ते पर चल देंगे और स्टेशन पहुंच जाएंगे? स्टेशन जाने के लिए स्टेशन वाले रास्ते पर ही जाना पड़ेगा। केवल चलते रहने से आप कहीं भी नहीं पहुंच पाएंगे। अपनी मंजिल निश्चित करें, सीधा रास्ता पकड़ें और चल पड़ें, सफलता निश्चित है। इसी तरह आपकी जो समस्या है उसे समझें, उसका सही उपाय चुनें और पूरा करें तो उस समस्या का समाधान होगा। अमावस्या के प्रभाव को आप जन्मपत्री में कैसे देखेंगे, अब आप इसे समझ लें। आप अपनी जन्मपत्री निकालें और यह देखें कि जन्मपत्री में सूर्य और चंद्रमा एक साथ एक ही भाव में स्थित हैं या नहीं। अगर एक साथ नहीं है तो आपको अमावस्या का कोई उपाय नहीं करना चाहिए।
अगर आपकी जन्मपत्री में सूर्य व चंद्रमा एक ही भाव में स्थित हैं तो ये उपाय आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। सामान्य तौर पर देखें तो सूर्य और चंद्रमा का एक साथ होना बहुत लाभदायक होना चाहिए, क्योंकि सभी ग्रहों में सूर्य राजा है और चंद्रमा रानी है। परंतु इस योग से जो परेशानी होती है, उसके बारे में केवल वही आदमी ठीक से जानता है जिसकी जन्म पत्रिका में यह योग होता है। एक बात और समझ लें कि जन्म पत्रिका में सूर्य आत्मा व चंद्रमा मन का कारक ग्रह होता है, इसलिए भी यह योग बहुत ही लाभदायक होना चाहिए, परंतु वास्तव में ऐसे होता नहीं है। इसका कारण है कि इस योग में चंद्रमा पक्ष बल में क्षीण होकर निर्बल हो जाता है। चंद्रमा क्षीण होने का दुष्प्रभाव है भाग्य वृद्धि न होना, मानसिक अशांति, अस्थिरता, आत्मबल में कमी, महत्वपूर्ण कार्यों में अंतिम क्षणों में असफलता, उत्साह में कमी आदि के कारण आजीवन परेशान रहना। ऐसे आदमी में धीरे धीरे संन्यासी या विरक्त होने की भावना आने लगती है। यदि आपको जीवन में आगे बढ़ना है तो इन परेशानियों को दूर करने के लिए ही उपाय की आवश्यकता है। अब यह समझ लें कि सूर्य चंद्र कुंडली में एक साथ होने पर परेशानी क्या होती है। यह योग जिसके लग्न में होता है, उसका स्वास्थ्य खराब होता है। कोई भी काम करने का मन नहीं करता। दूसरे भाव में होता है तो धन की कमी बनी रहती है। जिस किसी से भी पैसे लेने हो, वह देता नहीं। यह योग तीसरे भाव में होने पर व्यक्ति के बाहुबल में कमी आती है तथा भाई बहनों से हानि होती है, कोई सहयोग नहीं मिलता। चौथे भाव में होने पर माता का व मकान का सुख ठीक से नहीं मिलता। ऐसे आदमी को न घर में चैन होता है, न बाहर शांति मिलती है। पाँचवें भाव में यह योग होने पर उच्च विद्या में रुकावट तथा संतान से हानि होती है। अपने द्वारा बनाई गई योजनाएँ अधूरी ही पड़ी रहती हैं। छठे भाव में होने से ऋण रोग व शत्रु बढ़ते रहते हैं। सातवें में होने से दोस्ती, दाम्पत्य जीवन तथा पार्टनरशिप के व्यवसाय में हानि होती है। आठवें भाव में होने पर यह आयु को कम करता है। बिना गलती किए ही दुर्घटना में फंसना पड़ता है।
नौवें भाव में यदि यह योग हो तो भाग्य हमेशा बंधन में रहता है। ऐसा आदमी दूसरों का भला करता रहता है, पर अपने लिए उसे कुछ नहीं मिलता। दसवें भाव में यदि यह योग हो तो आदमी हमेशा अपने काम से दुखी रहता है, उसके काम का लाभ दूसरे ही उठाते हैं। अंधी पीछे कुत्ता खाए की कहावत आपने सुनी होगी। आदमी मस्त होकर काम करता रहता है, पर अपने लिए परिणाम कुछ भी नहीं मिलता। ग्यारहवें भाव में यह योग हो तो लाभ की जगह पर हानि होती है और अपने बड़ों का सहयोग नहीं मिलता। बारहवें भाव में होने पर नींद में कमी रहती है तथा हमेशा मानसिक अशांति बनी रहती है। ये परेशानियाँ तो मैंने बहुत ही कम बताई हैं, भोगना इससे कहीं ज़्यादा पड़ता है। अब आप इस दुर्योग को ठीक करने के लिए पहले कुछ सामान्य टोटके समझ लें। संभव है इनसे आपको कुछ लाभ मिल जाए। सबसे पहला उपाय है, अमावस्या के दिन एक रोटी पर काफ़ी घी लगाकर काले कुत्ते को खिलाएँ। प्रयास करें कि कुत्ता आपकी रोटी खा ले। दूसरा टोटका है, अमावस्या के दिन खीर बनाकर काले कौओं को खिलाएँ। एक और उपाय है कि अमावस्या के दिन गाय को रोटी में गुड़ डालकर खिलाएँ। एक और उपाय है, amavasya ki raat में पीपल के नीचे तेल वाला चौमुखा दीपक जलाएँ। अमावस्या के दिन किसी भी पवित्र नदी पर स्नान करना भी लाभदायक माना जाता है। एक और टोटका है कि पान के पत्ते पर दो लड्डू रखें और किसी चौराहे पर इन्हें रख दें तथा वहाँ पर तेल का दीपक भी जलाएँ। अमावस्या के दिन गरीबों को खाना खिलाने से भी लाभ मिलता है। इसी तरह के कुछ और उपाय व टोटके भी हैं जिनसे लाभ मिल सकता है, परंतु लाभ की गारंटी नहीं हो सकती। इनमें सबसे अच्छा उपाय है कि अमावस्या के दिन शिवलिंग पर काले तिल दूध में मिलाकर चढ़ाएँ। पीपल पर जल चढ़ाने या काले तिल दूध में मिलाकर चढ़ाने से भी लाभ मिल सकता है। परंतु यह ध्यान रखें कि अगर अमावस्या रविवार के दिन है तो उस दिन पीपल पर जल नहीं चढ़ाया जाता। सूर्यास्त के बाद भी पीपल पर जल नहीं चढ़ाया जाता, इस बात का भी आप ध्यान रखें।
इन सब उपायों के बाद अब मैं उस उपाय के बारे में आपको बताता हूँ जिसके बारे में मैं पहले चर्चा कर रहा था। अगर आपकी जन्मपत्री में सूर्य और चंद्रमा एक साथ हैं और आप वास्तव में दुखी हैं तो इस उपाय को ज़रूर करें। यदि आप इसे पूरी श्रद्धा और विश्वास से करेंगे तो आपको पूरा फल मिलेगा। उपाय केवल एक ही बार करना है। एक बार करने से ही आपको पूरा लाभ मिलेगा। अमावस्या का प्रभाव विरक्ति देता है, संन्यास देता है, भाग्यहीनता देता है। ऐसे आदमी के बने बनाए आर्थिक व अन्य काम आखिरी समय में खराब हो जाते हैं। ऐसा आदमी अपने मन में सब दुखों को समेटे हुए जीता रहता है, किसी को कहता भी नहीं है। जीवन में जो भी परिस्थितियाँ मिल जाएँ, वह आसानी से स्वीकार करता जाता है। मैं कहता हूँ कि एक बार उपाय करें और जीवन खुलकर जिएँ। हर तरफ़ से आपको सहयोग मिलने लगेगा, उत्साह बढ़ेगा। करना क्या है, अब इसे समझ लें। आपको एक अमावस्या के दिन प्रातःकाल इस सामग्री का दान योग्य ब्राह्मण को देना है। सामग्री है आटा पाँच किलो, चावल एक किलो, चीनी एक किलो, नमक एक किलो, घी एक किलो, फल छह। फल या अन्य सामग्री लाल नहीं होनी चाहिए और वस्त्र एक सेट सफ़ेद रंग का। यह दान करने के बाद आप ब्राह्मण को दक्षिणा भी दें। दान लेने वाले ब्राह्मण द्वारा दान का संकल्प किया जाना आवश्यक है। बिना संकल्प कराए दान न करें। संकल्प का उद्देश्य है अमावस्या के निमित्त दान। दान देने का समय है प्रातःकाल आठ से ग्यारह बजे के बीच। सामग्री में लाल रंग की कोई भी वस्तु नहीं होनी चाहिए। दक्षिणा में दिए गए नोट का रंग भी लाल न हो। सामग्री की मात्रा आप अपनी सामर्थ्य व श्रद्धा के अनुसार ले सकते हैं। सामग्री इतनी अवश्य होनी चाहिए कि एक ब्राह्मण कम से कम छह बार भोजन कर सके। जब आप यह दान कर लें तो उसके बाद आप शुक्ल पक्ष अर्थात अगले पंद्रह दिनों में किसी भी दिन 108 कलदार रत्न तथा एक सिक्का बहते जल में प्रवाहित करें। कलदार आपको मेरे कार्यालय में मिल जाएँगे। फ़ोन पर बात करके मंगवा लें। इसके साथ ही यह उपाय पूरा हो जाता है।
यह उपाय करने से आपको न केवल मानसिक शांति व समृद्धि मिलेगी, बल्कि आपकी प्रगति के द्वार भी खुलने लगेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको लंबे समय तक सफलता मिलती रहे तो amavasya ka daan करने के पश्चात आप चार यंत्रों व तीन रत्नों से बनाया गया रुद्र कवच अवश्य धारण करें। इसके प्रभाव से आप अमावस्या के कारण होने वाली जीवन भर की भाग्यहीनता से छुटकारा पा सकेंगे। आप मानसिक शांति, आत्मबल तथा भाग्य वृद्धि प्राप्त कर सकेंगे। आपको जो जानकारी मैंने दी है वह सब कुछ सरल व स्पष्ट है। अगर यह जानकारी पहली बार में समझ में न आए तो सारी जानकारी को दोबारा से सुन लें। अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। आप चाहें तो यह जानकारी अपने मित्रों के साथ शेयर भी अवश्य करें। किसी और जानकारी की आवश्यकता हो तो आप हमें अवश्य लिखें। आप हमसे ज्योतिष संबंधी सलाह भी ले सकते हैं। हमारा पता है सौभाग्यदीप चौहत्तर ring road market, Sarojini Nagar, New Delhi. Phone number है nine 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 zero five nine double four double four, nine eight seven three two zero nine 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 nine. धन्यवाद।